तो फाइनली यहाँ पर Realme ने अपने 7 और 7 Pro को लॉन्च कर दिया। तो आपके लायक है या नहीं ये फ़ोन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, क्योंकि इससे रिगार्डिंग मैं एक और वीडियो पहले बना चुका हूँ जो आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगी। तो हमने एक हफ्ते पहले ही इसकी सारी स्पेसिफिकेशन क्लियर कर दी थी, तो सारी की सारी वैसे ही स्पेसिफिकेशन इसके साथ में निकल के आती हैं। लेकिन इसकी जो प्राइस पॉइंट है और जिसके इसके फीचर हैं, क्या ये अपग्रेड है या डाउनग्रेड है, इससे रिगार्डिंग ये वीडियो होने वाली है कि आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। जैसे कि आप सिक्स प्रो या सिक्स यूज़ करते हैं, उसके बाद अपग्रेड करने का सोच रहे हैं कि आप इसको सेवन प्रो में बदल दें, तो फिर आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसके बारे में ये पूरी वीडियो होने वाली है डिटेल में। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं हूं preet विश्वास, आप देख रहे हैं preetstudioo। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक का टारगेट रखते हैं हम हज़ार लाइक का, I hope कर दोगे आप। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की, क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो में हमने सिर्फ प्राइस के बारे में थोड़ा कंफ्यूजन था, लेकिन बिल्कुल एक्यूरेट बताया था मैंने उस वीडियो में बताया था कि Realme 7 Pro की जो प्राइसिंग होने वाली वो लगभग बीस हज़ार की होगी। तो फाइनली इसकी प्राइस बीस हज़ार रुपये ही रखी गई है, और जो सेवन की प्राइस मैंने जो बताई थी वो पंद्रह हज़ार बताई थी। तो यहाँ पर फाइनली आपको वो प्रोडक्ट पंद्रह हज़ार का ही मिल रहा है। तो Realme 7 की बात करें तो ये दो वेरिएंट में आपको फ़ोन देखने को मिलता है, जो कि छः जी बी और चौंसठ जी बी का है, जो कि पंद्रह हज़ार रुपये का पड़ता है। और एक और बहुत अच्छा वेरियंट निकल के आया आठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला, वो आपको सत्रह हज़ार रुपये का पड़ता है। तो यहाँ पर रैम भी इंक्रीज हो रही है और आपकी स्टोरेज भी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है, बिल्कुल डबल है। और दो हज़ार रुपये देना मेरे हिसाब से बनता है इस दो हज़ार को देना कि अपग्रेड कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आपकी इसमें रैम भी इंक्रीज़ हो रही है और स्टोरेज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। वहीं बात करते हैं हम Realme 7 Pro की, तो वहाँ पे भी आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं आपको, जिसमें पहला वेरिएंट छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ आता है, जिसकी प्राइसिंग आपको बीस हज़ार रुपये पड़ती है। और जो दूसरा वेरिएंट देखने को मिलता है आपको, वो आपको देखने को मिलता है आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी में देखने को मिलता है, जिसकी प्राइसिंग आपको पड़ती है बाईस हज़ार रुपये। तो काफ़ी ज़्यादा इसमें बस दो हज़ार बढ़ा दिया गया है और इसमें सिर्फ रैम बढ़ती है दो जी बी की, और इसमें आपको वही स्टोरेज देखने को मिल जाती है। अगर इसमें थोड़ी स्टोरेज भी बढ़ा देते तो, तो ये दो हज़ार देना बनता था हमें। लेकिन हम मुझे जो वेरिएंट पसंद आया इसका Realme 7 Pro का, वो मुझे छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला पसंद आया, क्योंकि ये बीस हज़ार पर सेटिस्फाइड करता है अपनी प्राइस। तो बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन से कि क्या इसकी स्पेसिफिकेशन पहले वाले वर्जन से डाउनग्रेडेड है या अपग्रेडेड है। तो कुछ मामलों में तो ये फ़ोन बिल्कुल वैसा का वैसा ही अपन को दे दिया गया है, कुछ चीज़ों में डाउनग्रेड भी कर दिया है, कुछ चीज़ों में अपग्रेड भी है। तो बात करूँ यहाँ पर Realme 7 की, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले भी सेम देखने को मिलता है, आपको 90 हर्ट्ज का आईपीएस पैनल दिया हुआ है। तो बैटरी थोड़ी सी यहाँ पर थोड़ी इंक्रीज कर दी गई है, यहाँ पर पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी थी, तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है आपको, तो जो कि काफ़ी अच्छा अपग्रेड है। तो बात करूँ Realme 6 की, तो यहाँ पर आपको प्रोसेसर के नाम पर आपको देखने को मिलता था मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी का प्रोसेसर देखने को मिलता था, और यहाँ पर अपग्रेड किया है, यहाँ पर मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर का यूज़ किया गया है। लेकिन कुछ मामलों में ये बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही परफॉर्मेंस करने वाला है, बस इसकी क्लॉक स्पीड को थोड़ा बढ़ा दिया गया है, तो ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। अगर बात करें यहाँ पर बिल्डअप क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपकी बॉडी भी यहाँ पर प्लास्टिक की दे दी गई है। इस बार Realme 7 में इसमें प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिल जाती है, जो कि ग्लॉसी बैक देखने को मिलता है आपको, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है डिज़ाइन। लाइट वेट बनाने के चक्कर में इन्होंने यहाँ पर ग्लास बॉडी का यूज़ नहीं किया, यहाँ पर पॉलीकार्बोनेट की बैक दे के रखी है। और बात करें सिक्स की, तो यहाँ पर आपको ग्लास की बैक देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बिल्ड क्वालिटी को बढ़ा देती है। तो ये इसका डाउन ग्रेड है कि यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी के नाम पर भी आपको थोड़ा सा डिसपॉइंट करता है ये फ़ोन। बात करते हैं Realme 7 Pro की, 7 Pro में भी सेम चीज़ यही देखने को मिल जाती है आपको। यहाँ पर भी प्लास्टिक की पॉलीकार्बोनेट की बैक देखने को मिल जाती है। और जैसे कि तुलना करें हम पुराने वाले फ़ोन से, तो वहाँ पर आपको डिस्प्ले में भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलती थी Realme 6 Pro में, लेकिन बात करें यहाँ पर Realme 7 Pro में, यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है। तो यहाँ पे भी एक डाउनग्रेड देखने को मिलता है आपको इस फोन में। तो बात करें इसके कैमरे की, तो कैमरे आपको दोनों ही फोन में Realme 7 और 7 Pro में आपको देखने को मिल जाता है। सोनी का I am x six eighty two का कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करता है। कि Realme 7 Pro में एक बहुत ही ज़्यादा अपग्रेड वाली चीज़ है, वो है इसका 65 वॉट का सुपर डर्ट चार्जर, ठीक है, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाई करता है इस प्राइस रेंज में, क्योंकि ऐसा कोई भी अभी तक कोई कंपनी नहीं थी जो कि 65 वॉट का चार्जर आपको इस प्राइस पॉइंट में आपको प्रोवाइड करे। तो ये इसकी प्राइस रेंज में ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा अपग्रेड आपको देखने को मिल जाता है। इस चक्कर में रियलमी ने काफ़ी सारी चीज़ों को डाउनग्रेड करा है, जैसे कि आप उसकी बिल्ड क्वालिटी में देखेंगे तो थोड़ा बहुत यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ किया किया गया है यहाँ पर, और इसकी डिस्प्ले एमोलेड की कर दी है जो कि अपग्रेडेड वर्जन है उसका, ठीक है। और इसी के साथ आपको एक और डाउनफॉल देखने को मिलता है यहाँ पहले के पहले जो फ़ोन था Realme 6 Pro, वहाँ पर आपको टेलीफोटो लेंस भी देखने को मिल जाता था, लेकिन इस बार उन्होंने 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट शॉट दे के रखा है, जो कि कोई मतलब का नहीं होता। अगर ये टेलीफोटो लेंस भी दे देते तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला था। यहाँ पर Realme 7 Pro की, तो यहाँ पर कैमरे में आपको बोके इफेक्ट वाला भी मोड मिल जाता है, जैसे कि आपको इसके पहले वाला फ़ोन था Realme X2 में भी ये सब फीचर्स देखने को मिल जाते थे आपको, लेकिन इस बार एक और चीज़ को इन्हेंस कर दिया गया यहाँ, जैसे कि आप बोके वीडियो बना सकते हैं, लेकिन पीछे का बैकग्राउंड भी आप ब्लैक एंड वाइट कर सकते हैं या फिर उसके सब्जेक्ट को कलर चेंज कर सकते हैं। ये एक बेनिफिट मिल जाता है आपको इस फोन में। बात करें इसके प्रोसेसर की, आपको Realme 6 Pro और 7 Pro में दोनों ही प्रोसेसर सेम देखने को मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर दोनों में स्नैपड्रैगन का 720G processor use किया गया है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा अपडेटेड वर्जन दे देते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता। अगर आपके पास Realme 6 Pro है, आप अगर आप अपडेट करने चाहते हो Realme 7 Pro से, तो बिल्कुल मत कीजिए मेरे हिसाब से, क्योंकि इतना ज़्यादा अपग्रेड नहीं मिला है आपको देखने को। लेकिन अगर आपको कोई नया फ़ोन खरीदना है तो I think आप 6 Pro की जगह 7 Pro ही खरीदेंगे। I know बहुत अच्छा अपग्रेडेड है। अगर आप पहली बार फ़ोन खरीदना चाहते हैं, जैसे कि आपने सिक्स प्रो नहीं खरीदा, आप सेवन प्रो खरीद लीजिए, काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है आपको बीस हज़ार के अंदर। मुझे दोनों ही फ़ोन में मुझे Realme 7 बहुत पसंद आया और उसका eight G B one twenty eight G वाला वर्जन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वो बहुत वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि एट जी बी और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज आपको देखने को मिल जाती है आपको सत्रह हज़ार रुपये में, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्लस पॉइंट बना देता है इस फ़ोन के लिए।
तो मेरे हिसाब से ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो यही सब थी आज की वीडियो में। आई थिंक आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको मेरे पॉइंट्स समझ में आए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना और आपको इन फ़ोनों में कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद आया तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।